इस दुनिया में कब क्या अजूबा हो जाएं कुछ का नहीं जा सकता कुछ ऐसा ये अजूबा हुआ बिहार के उरंगाबाद के सदर अस्पताल में जहां पर एक महिला ने एक ऐसे बच्चे को जनम दिया है जिसका पूरा शरीर गर्ब से ही प्लास्टिक से लिप्टा हुआ है जियां गईज अब ठीक सुन रहे हैं दरसल डॉक्टरों के मताबिक बच्चा कोलोडियन नामक बिमारी से ग्रसित है जिसकी वज़े से बच्चे का शरीर चमडी से नहीं बलकि प्लास्टिक नुमा किसी चीज से ढखा हुआ है दरसल ये बिमारी माबाप के शुक्रानूओं में गर्बडी की वज़े से हुई है जिससे बच्चे के पूरे शरीर पर प्लास्टिक की परच चड़ गई है क्या आपने इस से पहले तक इस अजीबो गरी भीमारी के बारे में सुना था कमेंट सेक्चन में जरूर लिखेगा अब हमारे यूट्यूब के वीडियो यूट्यूब से भी पहले देखें हमारी A2 एप पर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है डाउनलोट राइट नाउ पैक्ट नमबर टू काईज लंबे समय से दुनिया के विज्ञानिक जानवरों और इंसानों के बीच में एक नया हाइब्रिट बनाने की तैयारी में लगे हुए थे और इसी तैयारी की चलते विज्ञानिकों ने एक मानव और एक बंदर का हाइब्रिट तैयार भी कर लिया था पर वो हाइब्रिट सिर्फ 19 दिनी जिन्दा रहा इनफेक्ट चाइना के विज्ञानिक भी एक पावरफुल हाइब्रिट को बना रहे है जी हाँ गाईज चाइना की एक लैब बे तयार हो रहा ये हाइब्रिट एक सूपर सोलजर होगा जो की समंदर की गहराई से लेकर अंतरिक्ष तक महा मानव की तरह चीन के सेने शक्ति को बढ़ाएगा गाईज आपको क्या लगता है कि चीन का ये महा मानव उसे दुनिया का सबसे ताकतवर देश बना देगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा अब सिर्फ साउथ के सूपर स्टार और स्टाइलिस टार माने जाने वाले अलू अरजुन अब सिर्फ साउथ के ही सूपर स्टार नहीं बलकि पूरे इंडिया के सूपर स्टार बन चुके हैं क्योंकि उनकी फिल्म पुषपा पूरे इंडिया में रिलीज के पहले ही दिन सबसे ज़दा कमाई करने वाली मूवी बन चुकी है आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि पुषपा ने इंडिया में पहले ही दिन 71 करोड रुपियों की रिकोर्ड तोर कमाई की है और आज तक किसी भी बॉलीवूड के मेगा स्टार ने भी अपनी मूवी को इतनी बड़ी ओपनिंग नहीं दिलवाई है गाईज आम तोर पर अगर उधार देने वाला भूल जाए तो बहुत ही कम लोग ऐसे इमानदार होते हैं जो कि खुद से उधार चुकाने की सोचते हैं लेकिन एक शक्स ऐसा भी है जो 68 साल पहले की 28 रुपे की उधारी को चुकाने अमेरिका से भारत आया जी हाँ गाईज अब ठीक सुन रहें दरसल हरियाना के रिटायर नोसेना कामोडोर बीएस उपल ने साल 1954 में एक दुकानदार शंबू दयाल बंसल से 28 रुपे का समान उधार में लिया था उसी दोरान उन्हें बाहर जाना पड़ा था क्योंकि उनकी जोब नेवी में लग गई थी इसी कारण वो उनका कर्ज नहीं चुका पाए लेकिन जब वो 68 साल बाद लोटे तो उन्होंने 28 रुपे उधार के बदले 10,000 रुपे चुका कर अपना कर्ज उता रहा गाइस क्या हो अगर आपकी कंपनी का बोस चलती मिटिंग में आपको नोकरी से निकाल दे जी हाँ गाइस एक ऐसा ही वाक्या देखने को मिला जब बैटर.com कंपनी के CEO विशाल गर्ग ने चलती मिटिंग में एक दो या दस नहीं बलकि पूरे 900 करमचारियों को नोकरी से न मार्केट में बने रहने के लिए फैसला जरूरी है जिसके बाद हर तरफ सोचल मीडिया पर विशाल गर्ग को एक बुरा बोस का जाने लगा और आखिरकार इतनी बुरी ट्रोलिंग के बाद विशाल गर्ग को माफी मांगनी पड़ी पर सिर्फ माफी मांगी सबकी नोकरी तो चली गई गाइस सोचिए अगर कोई कंपनी आपको इस तरह से नोकरी से बाहर निकाल दे तो आपका क्या रियक्शन होगा कोमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा अब हमारे यूट्यूब के वीडियो यूट्यूब से भी पहले देखे हमारी एटू वैप पर लिंक डि ओधिकेशन मिल सेकें स्टेव तेमिल रटेटर के कनेकते स्टेव ब hybrid in